अरे बापरे ये क्या कह दिया बाने अनुच से जिसके बाद जो है अनुपमा हिल गई आई जानते हैं कि क्या खिचड़ी पक रही है आप सभी के पसंदीदा शो अनुपमा में और क्या होने वाला है शो के अपकमिंग ट्विस्ट में नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टेली बाइट्स में और मैं हूँ आपके साथ आपकी होस्ट एंद दोस्काजल सिंग सब्सक्राइब और क्लिक बेल आइकन फो टेलिविजिन अपडेट्स दोस्तों अगर हम बात करें स्टा प्लस के सब से पॉपलर शोओ अनुपमा के बारे में तो शो का जो हाइ वोल्टेज ड्रामा है वह कम होने का नाम ही नहीं ले रहा है हमने जैसे कि शो में देखा कि अनुज ने भाई सभी के सामने कह दिया है कि वो अनुपमा से पिछले 26 सालों से प्यार करता है लेकिन ये वन साइडेड लव है अनुपमा बिल्कुल भी अनुज में इंटरेस्टेड नहीं है पहले ऐसे सच्चाई जानने के बाद वनराज, बाप, पारी तोश इनके पैरत वले मान उस जमीन ही खिसर गई जब ये बात अनुपमा इन सुनी कुछ देर के लिए अनुपमा भी शॉक्त हो गई लेकिन फिर बाद में अनुपमा के लाड़ ले बेटे समन ने अनुपमा को समझाया कि अनुज कुछ गलत नहीं कर रहा है उसने तो कभी अपनी लिमिट भी आपके साथ क्रॉस करने की कोशिश नहीं की वो हमेशा आपको कमफर्टेबल फिल करवाता रहा अनुछ की जितना प्यार आपको जिंदगी में कोई नहीं कर सकता है और कहीं न कहीं अनुपमा को इस बात कर रिलाइजजिशन हुआ जिसके बाद अनुपमा जो है अनुछ के पास जबाती है और हैंड शेक करकर थैंक्यू कहती है कि इतने सालों तक अनुझ ने उसे प्यार किया वो भी बिना किसी मकसत के वैल अनुपामा की यह बादे सुनकर अनुझ को तोड़ा सा अच्छा फील होता है क्याँ की अनुफामा की सर जागी है सबके सामने वे बेजती हुई है यह वह सारी चीज़ dispute में चल रही थी लेकिन अब अनुझ काम हो गया है अनुज जो है सारी टेंशन फ्री हो गया सारी चीजों से ऐसे मैं अनुज और अनुपमा जो है दीवाली सेलिब्रेशन कर रहे होते हैं तब ही बाह आती है यह सारी चीज़ दोस्तों आपको अपकमिंग एपिसोड में देखने को मिलने वाली है जहां पर बाह आती है अपने हाथ में सिंदूर लेकर और अनुज के सामने रख देती है कि अनुपमा की मांग भर दे अनुपमा के साथ शादी कर ले आनुपमा के साथ शादी रचवा कि तुम दोनों खुश रहो क्योंकि आप हमारी बहुत बेज़ती हो गई है इस बेज़ती को हम परदाश नहीं कर सकते हैं आप शो कि अपकमिंग ट्विस्ट में क्या होगा आप यही सोच रहे हैं तो चलिए मैं आपको बताती हूं कि आनुपमा बाग को एक बर फिर से फटकार लगाएंगे कि आप हमारे रिष्टे पे क्यों शक करती हैं क्या एक दोस्त नहीं हो सकते कोई लड़का लड़की ऐसे आप हमारे उपर बार-बार ब्लेम क्यों करती हैं कि हम रिलेशन्शिप में हैं वेल इसी चीज़ को लेकर बा से सभी लोग फिर से एक बार नाराज हो जाएंगा और बापु जी कि जो तब्यत है बहुत सादा खराब हो जाएगी बाके इस हरकत के बाद यह सब कुछ दोस्तों आपको शो के अपकमिंग ट्विस्त में देखने को मिलने वाला है कमेंट सेक्शन में कमें बतागे कितने एकसाइटेड हैं आप अनुपमग के अफकमिंग ट्विस्त को देखने के लिए और अगर अगर तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजो तक जित्ती भी लेटिस्ट अपडेट है या फिर छटफटी गॉसिप से मैं यानि की काज़ आप तक सबसे पहले पहुचाती रहूंगी और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पे देख रहा है तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो करें and thank you so much for watching our video